ये है नर्म मुलायम मलाईदार paneer, जिसे हमने बिना नींबू बिना सिरका यूज़ किए बनाया है। घर में बहुत ही आसानी से इस तरह से हाइजीनिक वे में हम हेल्दी paneer बना सकते हैं और ढेर सारी चीज़ें बना सकते हैं। आप देख सकते हैं कितना मुलायम बना है और एकदम परफेक्ट इसके शेप्स कटे हैं। तो इस तरह से आप भी घर पर paneer बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक भगोनी ली है, उसे हम एक से दो टीस्पून पानी डालकर इस तरह से नीचे से गीला कर लेंगे। ऐसा करने से जो दूध है वह तली पे चिपकता नहीं है और भगोनी हमारी एकदम क्लीन रहती है। तो इस तरह से मैं वन लीटर मिल्क इस भगोनी में डाल दूँगी। मैंने आज यहाँ पर फुल फैट मिल्क लिया है। मैं घर पर डेली बेसिस पर यही दूध लेती हूँ और इसी का paneer में हमें पसंद आता है, तो मैं इसी का आज आपको मलाई paneer बनाना बता रही हूँ। तो इसे हम इस तरह से भगोनी में डालने के बाद में गैस पे रख देंगे और हाई फ्लेम पर इसे बॉयल आने देंगे और इसे कंटिन्यूस हिलाएंगे। कंटिन्यूस हिलाने से जो दूध के अंदर फैट होता है वह ऊपर वाली लेयर में नहीं जमता है और जो फैट है अच्छे से डिस्ट्रीब्यूट रहता है मिल्क में और हमारा जो paneer एकदम परफेक्टली Soft और मुलायम बनकर आएगा। तो इस तरह से देखिए दूध में बॉईल आ चुका है। अब हम यहाँ पर गैस को बंद कर देंगे। गैस को बंद करने के बाद तुरंत हम इसे गैस स्टोव से उतार लेंगे और नेक्स्ट प्रोसेस करेंगे। यहाँ पर आज हम यहाँ दूध को paneer बनाने में किसी भी तरह का नींबू या सिरके का यूज़ नहीं करेंगे। आज हम यूज़ करेंगे यहाँ पे दही का। जी हाँ, दही से बहुत ही हेल्दी, टेस्टी और मुलायम paneer बनकर आता है। इस तरह से मैंने वन फोर्थ कप दही ले लिया है। इसे अच्छे से हम यहाँ पे फेंट लेंगे। उसके बाद हम इसे दूध में डालेंगे। दूध एकदम गर्म होना चाहिए और धीरे-धीरे इस तरह से दही डालकर हम इसे धीरे-धीरे ही हिलाएंगे। जिस तरह से कि सिरका या फिर नींबू का रस डालने से दूध एकदम फट जाता है, यहाँ पर ये वैसे नहीं होगा। और यदि आपको perfect paneer बनाना है तो कभी भी आप एकदम से इसे टेम्परेचर पर, हाई टेम्परेचर पर इस तरह से डालेंगे, एकदम फट जाएगा दूध तो आपको वो एकदम चीठा बनेगा। लेकिन हमें यहाँ पे चाहिए एकदम मुलायम paneer, तो इसलिए हम यहाँ पे इसमें धीरे-धीरे डाल रहे हैं और धीरे-धीरे इसे हिलाएंगे। आप देखेंगे इसमें धीरे-धीरे दाना पड़ना स्टार्ट हो गया है। तो आप थोड़ा सा पेशेंस रखें, दो से तीन मिनट इस प्रोसेस में लगते हैं। और यदि आपको लग रहा है कि दूध नहीं फटा तो इसमें आप एक से दो चम्मच दही और डाल सकते हैं, जैसा कि मैं एक टेबलस्पून दही इसमें और ऐड करूँगी ताकि ये अच्छे से फट जाए। और आपको लगे ये प्रोसेस करते वक्त दूध थोड़ा ठंडा हो गया है तो आप वापस से इसे दो मिनट के लिए गैस पे रख सकते हैं। ज़्यादा ना रखें, नहीं तो दूध की क्वालिटी ख़राब हो जाएगी। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा दही और मिक्स कर दिया और इस तरह से धीरे धीरे हम हिलाते रहेंगे और धीरे धीरे आप देखिए इसके अंदर दाना पड़ता जा रहा है और बहुत अच्छे से इसमें छेना बन रहा है। तो इसी तरह से हम धीरे धीरे इसे हिलाएंगे और आप देखिए पानी अब थोड़ा अलग-अलग होने लगा है, लेकिन अभी भी दूध है। हमें इसे इतना हिलाना है यहाँ पर और इस तरह से हिला के जो ये छेना है एक लंप के रूप में कट कलेक्ट हो जाएगा, तभी हमारा परफेक्टली छेना बनकर आएगा। उसी से हमारा paneer परफेक्ट बनेगा और ज़्यादा से ज़्यादा क्वांटिटी में हमें यहाँ पे paneer मिलेगा। तो इस क्वांट स्टेज पे आने के बाद में भी आपको इसे हिलाते रहना है ताकि हमें ज़्यादा क्वांटिटी में मिले। देखिए अब हमारा जो ये paneer है, जो छेना है, एकदम अलग हो चुका है और साथ में आप दूध देख सकते हैं जो एकदम पानी हो गया, उसका कलर चेंज हो गया है। तो इस तरह का जब पानी बन निकल जाएगा तब हमारा ये छेना छनने के लिए तैयार है। तो इस बात का आप ध्यान रखें, ऐसा करने से एकदम परफेक्ट और ज़्यादा क्वालिटी का आपको paneer मिलेगा। अब मैंने एक बर्तन के ऊपर छलनी रख दी है और साथ ही मैंने एक सूती कपड़ा रख दिया है और इस कपड़े के ऊपर हम इस तरह से अब जो छेना डाला था उसे छान लेंगे। इससे आपको तुरंत करना है, यदि छेना गर्म पानी में पड़ा रहा तो यह काफ़ी चुई हो जाएगा, इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें। और ये अच्छे से सेट भी नहीं होगा, फिर आप इसे ब्लॉक्स कट नहीं कर पाएंगे। तो इस तरह से इसे हम इस तरह निकाल लेंगे, छान लेंगे और जो बाकी बचा हुआ पानी इसे बिल्कुल ना फेंकें। इसे सूप, करी, आटा, चावल जो भी आप बनाना चाहते हैं उसमें आराम से इसे यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही हेल्दी और टेस्टी होता है ये। अब हम यहाँ पे इसे वापस एक बर्तन पे रख देंगे और इसे हम ठंडे पानी से धोएंगे। अभी हमें यहाँ पे रूम टेम्परेचर के पानी से धोना है ताकि ये ठंडा हो जाए, क्योंकि ये काफ़ी गर्म है और इसे जब तुरंत ठंडा करेंगे तो हमारा paneer एकदम मुलायम बनकर आएगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप है, तो इसे भी आप ज़रूर ध्यान में रखें। अब हम इसकी एक पोटली बना लेंगे और हाथों से इसे स्क्वीज़ करेंगे ताकि इसके अंदर जो भी गर्म पानी है वह ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में तुरंत निकल जाए। और इस तरह से पानी में हल्का सा इसे डिप करेंगे और थोड़ा पानी और डाल सकते हैं ताकि झटपट से ठंडा हो जाए। तो इस प्रोसेस को भी आप ध्यान से ज़रूर करें। तो आप देखिए यहाँ पर ये अब जब आप इसे टच करके देखेंगे आपको लगेगा यहाँ ये ठंडा हो चुका है, यानी रूम टेम्परेचर पर आ गया है। तो इस तरह से करना बंद कर दें और इसे आप अच्छे से इस तरह से निचोड़ लें। आप देखिए एकदम क्लीन वाइट पानी निकल रहा है। तो अब ये अच्छे से निचोड़ चुका है। अब हम इसका paneer बनाएंगे। इसके लिए मैंने एक प्लेट ली है, उसके ऊपर इस तरह से दूध पे ढकने की मेरी जाली है, इसी को मैं paneer बनाने में यूज़ करती हूँ। इसे रख देंगे और इसको रखने के बाद में मैं यहाँ पर इसको एक अच्छे से शेप दूंगी। कई लोग इसे ऐसे ही पोटली बना के ढक के रख देते हैं, उससे एकदम राउंड शेप आता है। और मुझे यहाँ पे स्क्वायर प्रॉपर पीसेस चाहिए, इसलिए मैं यहाँ पे इसे अच्छे से फोल्ड कर रही हूँ और हमेशा मैं इसी तरह से फोल्ड करके paneer बनाती हूँ ताकि एकदम परफेक्टली हमारा मार्केट स्टाइल ब्लॉक बनकर आए। तो इसे फोल्ड कर दिया है। अब मैं यहाँ पे एक रोटी बेलने वाले चकले से इसे दबा के करीब 20 मिनट के लिए रख दूँगी। आप चाहें तो कोई भी हैवी बॉटम यहाँ पे इस तरह से बर्तन कुछ भी रख सकते हैं। अब हम 20 मिनट के बाद इसे खोल के देखेंगे कि ये कैसा बना है हमारा paneer. इसे ज़रूरत से ज़्यादा भी दबा के ना रखें, नहीं तो ये ड्राई बन जाएगा। तो 20 से 25 मिनट इनफ होते हैं, मैक्सिमम हाफ एन आवर, उससे ज़्यादा इसे दबा के ना रखें, नहीं तो इसका सारा मॉइस्चर निकल जाएगा। वाह, कोई कह सकता है हमने इसे घर पे बनाया है, वही बिना नींबू और बिना सिरके से एकदम परफेक्टली बनकर आया है। और फ्रेंड्स, आप नीचे ये पानी देख रहे हैं, ये पानी देखिए निकालना बहुत ज़रूरी है, तभी हमारा paneer परफेक्ट पीसेस में कटेगा।
अब हम आपको यहाँ पे वेट करके बता रहे हैं कि कितना ग्राम हमें paneer मिला है। 221 ग्राम हमें यहाँ पे paneer एक किलो दूध से मिल रहा है, जो कि बहुत ही बढ़िया क्वालिटी है, बहुत अच्छी क्वांटिटी है, बहुत Soft और मुलायम बना है। तो इस तरह से अब आपको जब भी paneer बनाना हो इसी तरीके से बनाइएगा। एक बार आपने इस paneer को खा लिया तो यकीन मैं आपको गारंटी देती हूँ आप मार्केट से कभी भी paneer नहीं लेके आएंगे। इवन फैमिली मेम्बर्स भी मना कर देंगे नहीं आप घर पे ही paneer बनाइए। Soft मुलायम paneer बनाएं, खाएं, मज़े करें और स्वस्थ और मस्त रहें। इसी तरह की रेसिपीज़ के लिए हमारे साथ बने रहें। Thank you.